madhyapradesh विधानसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग ने अपनी तैयारी पूरी कर ली है। चुनाव आयोग ने फाइनल मतदाता सूची का प्रकाशन भी कर दिया है। madhyapradesh में महिला मतदाताओं की संख्या में बढ़ोतरी हुई है।
madhyapradesh विधानसभा चुनाव में कुछ ही दिन बाकी हैं। ऐसे में चुनाव आयोग भी पूरी तरह मुस्तैद नजर आ रहा है। चुनाव आयोग ने फाइनल मतदाता सूची जारी कर दी है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि विधानसभा चुनाव के लिए जारी हुई मतदाता सूची में कुल पाँच करोड़ इकसठ लाख छत्तीस हजार दो सौ उनतीस मतदाता हैं, जिसमें दो करोड़ अट्ठासी लाख पुरुष मतदाता, दो करोड़ अठहत्तर लाख महिला मतदाता और एक हजार तीन सौ तिहत्तर थर्ड जेंडर मतदाता हैं। पाँच हजार एक सौ चौबीस मतदाता सौ वर्ष की उम्र पार कर चुके हैं और पाँच लाख पाँच हजार एक सौ छियालीस दिव्यांग मतदाता हैं। दिव्यांग मतदाताओं को घर से मतदान की सुविधा भी उपलब्ध कराई जाएगी। वहीं महिला मतदाताओं की संख्या में भी इजाफा हुआ है। नॉमिनेशन की अंतिम तारीख के 10 दिन पहले तक मतदाता सूची में और भी नाम जोड़े जा सकेंगे।
पाँच करोड़ इकसठ लाख छत्तीस हजार दो सौ उनतीस हमारे कुल मतदाता हैं, हर कैटेगरी को मिला देते हैं। इसमें जो हमारे 80 प्लस के मतदाता हैं उनकी संख्या छः लाख तिरपन हजार छः सौ चालीस है। हंड्रेड प्लस के मतदाताओं की संख्या पाँच हजार एक सौ चौबीस है और इसमें भी पुरुष मतदाताओं की तुलना में महिला मतदाताओं की संख्या ज़्यादा है। यदि लगभग डेढ़ हज़ार पुरुष मतदाता हैं हंड्रेड प्लस के, तो साढ़े तीन हज़ार से अधिक हमारी महिला मतदाता है। जो हमारे दिव्यांग मतदाता हैं उनकी संख्या पाँच लाख पाँच हज़ार एक सौ छियालीस है। ये दोनों श्रेणी महत्वपूर्ण इसलिए हो जाती है, एटी प्लस और दिव्यांग। जैसा आप जानते हैं कि इनको घर से वोट करने की सुविधा मिलती है यदि ये चाहें तो। हम इनसे विकल्प लेते हैं चुनाव की घोषणा के बाद, और यदि ये अपने घर से मतदान करने का विकल्प चुनते हैं तो इनको घर से ही पोस्टल बैलेट के माध्यम से मतदान की सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। एक और अच्छी चीज़ जो।
आप देख रहे हैं dakhal news.